दोस्तों रन्बिर कपूर के पास कई सारे फिल्मों के प्रोजेक्स है जैसी कि ब्रह्मास्टर सीरीज, आनेमल पार्क, रामायन ट्रिलोजी और संजी लिला बंसाले जी के साथ लव एन वर मूवी और रन्बिर कपूर अभी फिलाल में रामायन ट्रिलोजी के उपर काम कर रह तो यहाँ पर यह सवाल आता है कि अगर रन्विर कपूर इतनी सारे प्रोजेक्स को 2024 और 2025 में शूट करने वाले हैं तो ब्रह्मास्टर टू और थ्री जो कि 2026 और 27 में आने वाले हैं क्या वो सच में आपने सिलेक्टेट रिलिज डेट पर आया पाएगी या फिर पोश्ट प और थ्री को कंफर्म किया और एक कंसेप्ट आर्ट के जरिये दोनों फिल्मों को अनौंस किया क्योंकि ऐसे भी रूमर्स आ रहे थे कि ब्रह्मास्टर वन के बोक्स ओफिस पे आवरेज साबित होने के बाद ब्रह्मास्टर ट्रिलोजी को आगे नहीं बढ़ाया जाएगा पर दोस्तो आयन मुखरजरी में ठान लिया था कि भाई पिक्चर तो बनेंगी और पार्ट टू देव को दोजाच 26 में रिलिज करने का फैसला किया और पार्ट थ्री को दोजाच 23 में और ऐसा भी कहा जा रहा था कि पार्ट टू और थ्री को एक साथ ही शूट किया पर दोस्तो आभी की हालातों को देखे ऐसा लगता है कि ब्रमास्तर 2 शायद दोजाच 26 में रिलिज नहीं हो पाएगी क्यूंकि देखो रनबिर कपूर अभी फिलाल में रामयन ट्रिलोजी के उपर काम कर रहे है और 2 एप्रिल से इसकी शूटिंग भी शूरू हो चुकी है और रामयन इतनी बड़ी फिल्म है तो कम से कम 4-5 मेहने तो इसकी शूटिंग चलेगी मतलब सप्टेंबर धोजा 24 तक और 24 के एन तक रनबिर कपूर सेथ है और ब्रमास्तर के डारेक्टर यानि के आयन मुखर जी भी वार 2 में बिजी है मतलब दोनों के लिए धोजा 24 पू में ही शुरू होने वाली है और उसी टैम ब्रमास्तर के मेकर्स ने भी शूटिंग करने का प्लान किया है तो हो सकता है कि दोजा 25 में भी ब्रमास्तर 2 की शूटिंग में थोड़े प्रवलोंस आ सकते हैं और जब आयन मुखर जी ने ब्रमास्तर 2 और 3 को अनौन्स किया था तब रन्विर कपूर के पास आलेमल पार्क, रामायन और लव एन वार मुवी नहीं थी और ना आयन मुखर जी के पास वर 2 थी मतलब तब आयन मुखर जी ने शृप अपने ब्रमास्तर के बारे में सोचा और अनौन्स कर दिया पर दोस्त ये तो मेरा ओपिनियन था आपको एलेबाइ